टूनी के पति की मौत बहुत साल पहले हो गई थी। वो अपने एक छोटे से बच्चे के साथ रहती थी। वो अपने बच्चे की माँ और बाप दोनों थी, हमेशा उसका पूरा ध्यान रखती थी और उसे कोई भी तकलीफ नहीं होने देती थी। एक बार की बात है, टूनी जंगल में रात के समय जा रही होती है, तभी उसका बच्चा जोर जोर से रोने लगता है। वो अपने बच्चे को दूध पिलाने के लिए एक घने पेड़ की छाया के नीचे रुक जाती है और अपने बच्चे को दूध पिलाने लगती है। तभी उस पेड़ पर रहने वाली एक भूतिया चुड़ैल उसको देख लेती है और कहती है, माँ माँ मुझे भी दूध पिलाओ ना, मैं आपके बिना आपका इंतज़ार कर रही थी कब से, आप अब आई हो। टूनी ये देखकर बहुत डर जाती है। वो अपने बच्चे को लेकर अपने घर की तरफ भागती है और जैसे ही वो घर पे आती है वो साया उसे वहाँ भी दिखाई देता है। वो चिड़िया तरह तरह की डरावनी आवाज़ निकालती है और कहती है, माँ माँ मेरी कोई माँ नहीं है, क्या आप मेरी माँ बनोगी? प्लीज़ मुझे भी अपना लो, मैं भी आपकी बच्ची की तरह ही हूँ। तो वो बार बार ऐसा टूनी से कहती है, लेकिन टूनी कुछ समझ ही नहीं पाती है। फिर वो भूतिया चिड़िया टूनी से बहुत ज़्यादा चिढ़ जाती है। वो टूनी को एक चाकू मारकर मार देती है, क्योंकि भूत योनि में सब भूतों की बातें समझते हैं, इसीलिए वो उसे मार देती है। भूतिया चिड़िया जोर जोर से हंसती है और कहती है, आज से मेरे पास भी माँ होगी और मैं भी बिना माँ के नहीं रहूँगी। मैं जब बचपन में बिना माँ के मर गई थी, इसीलिए मैं इधर उधर भटकती थी। जब मैंने घने पेड़ के नीचे इस माँ को अपने बच्चे से प्यार करते हुए देखा तो मुझे भी अपनी माँ की याद आ गई। मैंने इसीलिए मारा है। अब ये भूत योनि में मेरे साथ रहेगी और मुझे माँ की कमी नहीं खलेगी। उसके बाद टूनी का बच्चा रोने लगता है तो भूतिया चिड़िया कहती है, अब से मैं अपने इस छोटे भाई का भी ख्याल रखूंगी। फिर वो उसे दूध पिलाने लगती है। इस प्रकार भूतिया चिड़िया सब कुछ अच्छा करती है। कहते हैं रात के समय हमें घने पेड़ों के नीचे नहीं जाना चाहिए। घने और पुराने पेड़ों के नीचे भूतों का बसेरा होता है, इसीलिए हमें हमेशा सावधान रहना चाहिए।